वेलकम तो देस लेशन तो फ्रेंट्स, CIV का जो इजाम डेट है वो आपके 10 जून से शुरू होने वाला है 10 और 11 जून को आपका AVM और BFM का कंसिक्यूटी पेपर है तो फ्रेंट्स, इस वीडियो को बनाने का मेन एम है कि मैं आपको बताओं कैसे आप AVM और BFM की तैयारी करें आने वाले दो सब्तों में याने आने वाले दू वीक्स में हाउस सु यू प्रिपेर पर AVM और BFM स्मार्ट वर्क कैसे किया जाए ताकि आपका एफिसेंसी बर जाए कम इंपूट में आपको आपको ज्यादा मिले चलिए दोस्तों महत्पून बिंदो के बारे में बात करेंगे दोस्तों मैं आपको कुछ important topics के बारे में बताओंगा जो कि मैंने previous year question के business analysis किया है कि हाँ यह सभी topics से question बहुत important है तो जरूर वीडियो को अंतिम तक सुने मैं आपको important topics से बताओंगा मैं बताओंगा daily wise strategy कि daily आपको क्या cover करना चाहिए ताकि यदि इतना कर लें आप तो अनिशी दूरुप से आपका ABM BFM निकल जाएगा इस particular session में और भी कुछ महत्पून बिंदों के बारे मैं बताओंगा कि exam में कैसे strategy exam में कैसे आपको paper देनी है चली शुरुआत करते है वीडियो लेशन को दोस्तों देखिए आपका exam का जो schedule है वो 10 जून को ABM का वेपर है 11 जून को BFM का वेपर है इस बार दोनों paper consecutive है तो अभी आपके पास दो सब्ता है तो आप इसको strategy कैसे बनाइए वो मैं बताता हूँ देखिए सबसे पहले पहला week को आप BFM को देज़े यानि आज से लेकर अगले Saturday तक इस week के Saturday तक आपको BFM परना है और जो second week है next week उसको ABM को देना है यानि दोस्तों Monday Sunday से लेकर next Sunday से लेकर आपके अगले Saturday तक का आपको ABM पढ़ना यह आपको तरीका होना चाहिए तो last दो week में मैं क्या कहूंगा दोस्तों केवल MCQs में ध्यान दीजिए MCQs case study maximum से maximum solve पीजिए MCQs में theoretical MCQs भी आएगा numerical MCQs भी आएगा तो unpredictable exam है यदि मैं कहूं कि उससे पहला paper का मैं आपको history बता हूँ तो वहाँ पे दोस्तों numerical question जादा कुझे गया दे case study का ज्यादा weightage था लेकिन इस पिसला paper में विल्कुल opposite था theoretical question ज्यादा था तो अने का मतलब कि unpredictable है आप यह नहीं कर सकते कि आप numerical पढ़के जाएंगे तो आपका होई जाएगा क्योंकि पिसला paper में 60 से लेके 70% question theoretical थे as per the student review तो दोस्तों आपको क्या करना है कि केवल केवल MCQ solve करना है MCQ में theoretical MCQs भो numerical MCQs भो case studies हो सभी को सभी खाली यहीं आपको last week में करना है अब कैसे करना है मैं समझाता हूं दोस्तों आप help ले सकते हैं हमारे question bank का हमारे question bank में दोस्तों आपको सभी subject के चाहिए ABM हो चाहिए BFMO सभी subject के दोस्तों पर हर एक unit का लगभग 100-200 MCQs मिलेगा उसके अंदर case studies be included है और सारा कुछ included है तो आप उसका help ले सकते हैं आपको MCQ solve करना है और उससे concept सीखना है ठीक है तो सबसे पहले आप क्या करेंगे दोस्तों हमारे चैनल पर कोई revision station videos available है कोई revision station module wise available है दोस्तों मैं आपको बताता हूं तो theory के वाल उसी MCQ का पढ़ना है जिसको आप solve नहीं कर पा रहे हैं ठीक है दोस्तों देखिए आपको मैं schedule बताता हूं जैसे सबसे पहले 28-29 यानि दोस्तों आज आपका 28 है 28-29 को आप सबसे पहले BFM module भी cover किजिए module भी थ्रहाँ सा और दो तीन को BFM module ए complete किजिए कैसे complete करना है दोस्तों मैं आपको बताता हूं और देखिए सबसे पहले क्या करना है सबसे पहले आपको module wise quick revision videos को जाना है सबसे पहले आपको दोस्तों हमारे चैनल पर quick revision videos available है module wise उसका link में आपको discussion प्रवाइड कर देता हूं हमारे telegram channel के साथ जुर चाहिए वहाँ भी आपको link मिल जाएगा telegram channel पर मैं daily quiz भी conduct कर रहा हूं दोस्तों telegram channel का link civ made simple civ made simple करके आप telegram पर search किजिए हमारा channel आजाएगा उससे जुर जाहिए वहाँ पे मैं daily daily quiz पोस्ट कर रहा हूं जो कि आपके examination के लिए बहुत ही helpful है तो आप उस quiz में जुरूर पार्सिपेट केजिए सबसे पहले मैं यह कहूंगा कि आप जो है quick revision videos को कुई revision videos देख लीजिए ठीक है यानि आपको module का quickly revision हो जाएगा उसके बाद आपको quick revision video देखने के बाद दोस्तों किवाल mcqs को practice करना है mcqs और case studies all पीजिए आप हमारे question bank का help ले सकते हैं इस particular particular technique करने के लिए इस case studies के लिए और दोस्तों करना क्या है आपको जैसे आज आपने module भी जैसे दो दिन में complete किया दोस्तों हमारे पास full length mock test है यह mock test दोस्तों module बैज बनाये गया है यानि आपने एक module कबर किया 100 question का set है जो कि maximum previous year question लिए गया है यदि आप उसको attempt करेंगे तो आप देख पाएंगे कहीं कोई छुटा तो नहीं हमसे उस particular test में दोस्तों सभी प्रकार के questions हैं यदि आप उस test को देते हैं तो आपको प्रा mock test में cover हो जाएगा यदि आप से कोई question mock test में गलत बना है तो उसका पाप उसका आपको proper solution मिलेगा था कि आप solution से check कर भाएं कि हां मेरी क्या गलती है और मैंने क्या नहीं परहा तो दोस्तों at the end of day you should give the mock test और इस प्रकार से आप समझे कि हां आपका module एक module complete हुआ तो मैं फिर में सारा कुछ arrange है module wise arrange है तो किवल MCQs or case study solve कर लिजे it will hardly take 4 to 5 hours ठीक है एक दो दिन में तो आपको divert करना ही पड़ेगा चार से पास गंटा चार से पास गंटा में दोस्तों जैसे एक module में मालेजे 8 unit है तो चार से पास गंटा में MCQ case study सब solve कर लेंगे हमारे numerical MCQ में proper numerical explanation भी है solution वीडियोज भी है दूस्तों उसका भी आप help दे सकते हैं जैसे आप MCQ case study solve कर लिए उसके बाद आप उसका mock test दे दीजिए mock test में मुसिल से आपको एक गंटा का समयल एक गंटा का time constant रहता है एक गंटा मॉक्टेस देना है तो खुल मिलाकर दो गंटा आपको लगा कोई करिविजन वीडियो देखने में एक गंटा कोई करिविजन वीडियो को देखने में फिर 4-5 गंटा MCQ को solve करने में और एक तक 3 तारी तक आपका BFM complete हो जाएगा module Y अब ABM को अगले week में आ जाएए चार से पांच को ABM module C को दीजिए फिर 6 तारी को module भी दीजिए 7 को module C दीजिए और 8-9 को ABM module ले दीजिए इस प्रकार से आप strategy बनाईए और कैसे cover करना ये भी में आपको बता दिया कि सबसे पहले Mocktis जो में हम provide कर रहे हैं उसको आप देख लिजिए दोस्तों हमारे पास 2000 MCQ series है तो आप केबल MCQs को solve कीजिए concept को MCQ से समझेए theory केबल उसी MCQ का पढ़िए इसको आप solve नहीं कर पा रहे हैं अलग-अलग MCQs को solve कीजिए हमारे पास 4 full length Mocktis भी available है जह जादा detail के लिए आ आपके सामने हैं अब दोस्तों आपको मैं बताता हूं कि कुछ-कुछ important unit जिस पर question हर एक साल पुछे जाते हैं उसको आप जिरूर देखके जाए इसके बारे में नहीं बता पाऊंगा क्योंकि वह नया है लेकिन इससे पहली के जो यूनिट्स है उसके बारे में मैंने analysis किया है प्रॉपर और उसको मैं आपकी सामने प्रसूत करता हूं देखिए दोस्तों यह हमारा मॉडूल एक आपको मैं बताता हूं देखिए मॉडूल ए में से आपको कहा कहा से case study पुझा जाएगा यह वह में वह देख लिजिए sampling यह estimation से पांच मार्स का case study आएगा time series से पांच मार्स का case study आएगा simulation और linear programming से पांच मार्स का जैसे variation in time trends आप पर देखियोंगे cyclical variation फिशिजनल variation इन सभी से दोस्तों दो मासा question आता है sampling method के जो basic formula होते हैं आपको basic formula पता है सब्सक्राइब कर दोस्तों कर लेंगे तो 46 पर जाएंगे तो जरूर दोस्तों आप एक एफोर सीट पेपर लिजिए उस पे किवल formula को लिख लिजिए यानि तो हमारा formula PDF का भी help ले सकते हैं दोस्तों उसके बाद देखिए bonds पे पुछा गया है bond value पे इस अब 2 मास से 2 से 4 मास से question आता है जैसे bond value निकालना ytm निकालना, current yield निकालना, rate of return निकालना, duration निकालना, net present value निकालना, correlation में r value पुछा जाएगा, r less than 0 है, r equal to 0 है, r 1 से greater than 0 इसा क्या मतलब है, confidence level से एक math question पुछा जाएगा, estimation में दोस्तों binomial distribution का case study पुछा जाता है, ठीक है, यह सभी चीज़ हम लोगों ने discussion किया है, अब module B में दोस्तों मैं आपको बताता हूँ, module B में दोस्तों, दो case study रहाएगा, ठीक है, और हमारे पास एक video साइस में मैंने सभी तरगर case study को solve किया है, आप उसका help ले सकते हैं, और हमारे PDF का भी help ले सकते है, all the talk of case study have been solved there, module D में, जो भी हमारा module C हो गया, credit management, उसमें देखिए पंद्रम मास का theory, पांच मास का numerical, यह analysis किया गया है दोस्तों, पंद्रम मास का theory question आएगा, पांच मास का numerical आएगा, और दोस्तों, module C में जो हमारा ratio analysis है very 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 important, आप note कर लिजे दोस्तों, यदि आपको पहले कोई सी topic पढ़ना है, तो ratio analysis पढ़ना है, बहुत important है DSCR, पिर जो आ very important is ratio analysis, जरूर देखे जाए ratio analysis को, यानि कि जो आपका analysis और financial statement unit house को जरूर देखे जाए, उसके लाब दोस्तों, term loan, MSME, priority sector, यह सभी theory में आते हैं, अब जरह मैं आपको BFM का बता दोस्तों, देखिए BFM में यह weightage रहता है, module A का, module A में दोस्तों, theoretical question 15 मास के, numerical question 2 मास के case study 15 म module B में दोस्तों, 18 मास के theoretical question, यह मैं आपको पिछले साल का बता रहा हूँ, और देखिए, 10 से 12 मास के numerical question, 10 मास के case study, module C में दोस्तों, weightage दे सकते हैं, A का 25 से 30, B का 30 से 35, C का 20 से 25, D का 25 से 30, यह weightage है, ठीक है, तो case study 40 मास का आएगा, और theoretical numerical मिला के 60 मास का आएगा, लेकिन दो table है, यह मैं आपको बस analysis बता रहा हूँ, कि इस तरह के question पुछे जाते हैं, अब मैं आपको topic बता जाता हूँ, देखिए, forex rate देखके जाए, classification देखके जाए, LC में LC से case study पुछा जाएगा, facilities for exporter and importer का 2 मास का थोड़ी question रहेगा, policies, ECGC, 1 से 2 मास का थोड़ी question रहेगा, त advertise करना है, तो यह facilities, policies, Exim Bank, FEMA, RBI, सभी से देख सकते हैं, 2 मास, 1 मास, 1 मास, 1 मास, तो कम question पुछे जाते हैं, तो इसको आप छोड़ भी सकते हैं, मैं यह नहीं बोलाओ, छोड़ के जाए, लेकिन आपके पास, यदि आपको यदि priority पे रखना है, तो इन सभी को priority में मत रखि से, फिर दोस्तों, market risk, capital risk, operational risk, सबसे 2-2 मास के theoretical question आते हैं, जो भी approaches हैं, हमारे उससे 5-10 मास के question आते हैं, ultimate J-discor से 5 मास का case study आता है, फिर दोस्तों, path 5 skill method, estimated level of operational risk, इससे question आता है, बेसल 3 framework से 2 मास का आएगा, लेकिन ऐसा कोई fix नहीं है, आपको पता हैं दोस्तों, इसमें आपका, यह आपका, बेसल 3 framework से भी कभी कभी case study पुछा जाता है, ठीक है, यह सब important topic है, module C की बात करें, तो spread, open position, secondary market, फिर दोस्तों, critical question, call money, notice money, treasury bill, gap, risk, measure, VAR, calculation, approach, duration, ytm, duration, gap, यह सब से सबल पुछे जाते हैं, derivative product से critical question आएंगे, treasury and ALM से critical question आएंगे, module D से दोस्तों, spread, objective, positive, gap, ALM, slab, parameter, NII, NIM, CR, AR, cooks, ratio, RWA, tier 1, tier 2, यह सब भी theoretical wallet units है, तो friends, यह था हमारा topic का, important topic का, so friends, overall मैं यह कहूंगा, का आपको मैंने strategy बता दिया, आप यह से बस follow कीजिए, यदि कहीं study material के requirement है, mock test आपको अवेल करना है, तो हम इस नमर में बार्ट से आपको मैं mock test, और जो भी any type of assistant currently, join our telegram channel, we are providing free MCQs, free quizzes there, आपको freely quizzes available होगा, telegram channel का link description में भी है, यानि तो आप telegram पे CIV made simple करके search करेंगे, तो आपको telegram मिल जाएगा, धन्यवाद